एटीज़ और नाइन्टीज़ का दौर था गोल्डन एरा, क्योंकि उस वक्त इतनी सुंदर फिल्में बना करती थी कि आज भी वही गाने, वही फिल्मों की कहानियाँ, वही चीज़ें रीमिक्स होकर हम सबको नए अंदाज में परोसी जाती हैं। तो क्या बात थी, क्या मैजिक थी उन दिनों की। आज मेरे साथ एक ऐसी शख्स इसे ताज़ा कर रही है जो खुद रानी रही हैं एटीज़ और नाइन्टीज़ की। इनकी फिल्में हों, इनके किरदार हों, इनके डांस हों, इनके गाने हों, हर चीज़ वॉज क्लासिक एंड टाइमलेस। तो मेरे साथ है मेरी फेवरेट अभिनेत्री Meenakshi Seshadri, जो मुंबई में है और आज इनको मैंने पकड़ ही लिया। मैं इनको बहुत दिन से ढूंढ रहा था, काफ़ी दिनों से यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में चली गई थी, लेकिन अभी ये मुंबई आए हैं और आज हम इनसे बातें करेंगे उस गोल्डन वर्क की और आजकल जो करंट जो दुनिया की जो चीज़ें चल रही है, जो तेज़ी से ये दुनिया भाग रही है। तो Meenakshi ji, first of all welcome to Bombay.
Thank you so much.
How does it feel like Bombay वैसा ही है कि कुछ बदला बदला लगा आपको बीस साल बाद, इतने सालों आप तो यूएस के अब चले गए थे, तो how do you see Bombay now?
मैं सही बात बोलूँ, मुझे कुछ फ़र्क नहीं नज़र आ रहा है, सिवाय इसके कि मेट्रो आ गया है और बहुत नए बिल्डिंग्स आ गए हैं और भीड़ बढ़ गई है। <laughs>
तो जैसे मैंने कहा कि मैं एटीज़ नाइन्टीज़ के जो दौर को गोल्डन एरा बोलता हूँ, क्योंकि आज हम भले ही फिल्में बनती हैं लेकिन उनके जो गाने थे, जो फ्रेशनेस थी, जो कहानियों की अपील थी, वो अभी भी टाइमलेस है। मतलब आज भी अगर हम सर्वे करें तो सबसे ज़्यादा गाने उस दौर के सुने जाते हैं, उन्हीं कहानियों को लोग आज भी कनेक्ट करते हैं, उन स्टार्स को लोग याद रखते हैं। सो, वो क्या बात थी उन दिनों की, खासकर आपने उस दौरान बहुत ही बेहतरीन फिल्में दी, मतलब एक से बढ़कर एक मैं लिस्ट लूँगा, बहुत सारी फिल्में हैं। तो what is that classic element in those era, those those cinema, that music?
सबसे बड़ी बात एटीज़ एंड नाइन्टीज़ में थी, there were very good producer directors and writers और एक्टर्स भी अच्छे थे। um, लेकिन uh, मैं कहूँगी कि उस टाइम रोमांटिक फ़िल्मों का एक बहुत बड़ा दौर चला। uh, पर बाद में I will not agree with you कि वो सबसे बढ़िया दौर था, क्योंकि uh, फिर एक्शन फ़िल्में आने लगी और हीरोइंस के रोल कुछ कटने लगी। तो मैंने दोनों महसूस किया, यानी कि हीरोइन ओरिएंटेड फिल्म्स की मैंने, और मैंने वैसे फ़िल्में भी की जहाँ मैंने तीन गानों में आके हेलो टाटा बाय बाय किया। बट I am lucky कि जो येस्टर ईयर्स के बड़े बड़े डायरेक्टर्स हों, जैसे यश चोपड़ा, रमेश सिप्पी, विजय आनंद, वो हों, या बीच के एरा के जैसे सुभाष घई हैं, और फिर जो नए डायरेक्टर्स आए, सबके साथ काम करने को मुझे मिला। तो अगर मेरी फ़िल्में लोगों को आज भी पसंद हैं, आज भी याद हैं, तो मैं पूरा क्रेडिट उनको दूँगी।
आपने फ़िल्मों के नाम ली तो आपकी पहली फ़िल्म से मैं शुरू करता हूँ, पेंटर बाबू। शायद लोगों को पता नहीं, लोग समझते हैं कि हीरो आपकी पहली फ़िल्म थी, बट पेंटर बाबू इसलिए क्योंकि वो लोगों को शायद समझ नहीं आई। उसके गाने आज भी मुझे तो बहुत ही याद है, जो बहुत ही अच्छी फ़िल्म थी। लेकिन ऑफकोर्स आपको पॉपुलैरिटी में हीरो से हीरो दोबारा भी बनी, लेकिन जो ओरिजिनल हीरो की खात, खुद जैकी सर ने खुद बोला कि जो ओरिजिनल हीरो की खुशबू आज भी वैसी महकती है, भले उसके रीमेक बन गए हों। तो I will talk about Hero because that was the first film that shot you to fame. How was that experience of doing Hero, that आपके गाने आज भी, मतलब तू मेरा जानू, सो सो सारे ही गाने। तो how was it, how Hero changed your life, suddenly it became such a hit and you became a star overnight?
Hero में सबसे पहली बात मैं कहना चाहूँगी कि ये सिर्फ हिंदी स्पीकिंग बेल्ट में ही नहीं, साउथ में भी बड़ी हिट बनी। और चेन्नई जैसे शहर में और तमिलनाडु जैसे स्टेट में जहाँ लोग एंटी हिंदी थे कि स्कूल में हिंदी सिखाना नहीं चाहिए, वहाँ चेन्नई में पद्मम थिएटर में हीरो एक साल तक चली, which is a brilliant thing. और फिर वो तेलुगु और तमिल में रीमेक भी हुई और वो फिल्म्स भी हिट हुए, <laughs> वो हीरोइंस भी हिट हो गई। तो I would like to think कि वो सुभाष जी का कुछ माइडास टच था। जैकी और मैं एकदम नए थे, कोरे थे, हमको क्या मालूम था, सीख रहे थे फिल्म्स कैसी बनती हैं। और लोगों में हमारा एक क्रेज़ और एक पॉपुलैरिटी ऐसे फैल गया, इसका भी क्रेडिट मैं डायरेक्टर्स को ही दूंगी। My personal favourite scene in the film मैं बताना चाहूँगी कि मैं लड़के का भेष पहन के विसल बजाते हुए जैकी के पीठ का मसाज कर रही हूँ। <laughs> It was such a naughty scene, such a cute scene, क्योंकि फिल्म्स में हम याद रखते हैं कि अलग-अलग फिल्मों में कुछ इंटरेस्टिंग सीन्स याद रह जाती हैं, तो ये एक वैसा एक सीन है जो I just wanted to mention.
इसके बाद आपने बहुत सारी फिल्में की और बहुत सारी फिल्में आई, लेकिन मेरी जंग वाज अनदर एक बहुत ही लाइफ चेंजिंग फिल्म थी क्योंकि वो भी काफ़ी अच्छी रही। कुछ और इसके बाद का सफ़र, हीरो के बाद जो सफ़र आपका शुरू हुआ स्टारडम का, तो what was those those films and how did you handle that stardom suddenly, because आप न्यू थे, आपने कहा उसके बाद जो फिर एक I think almost तक uh, फिर कहाँ तक तक ये सफ़र चला, so how was that journey after Hero?
उन दिनों में लोग दो दो तीन तीन शिफ्ट शूटिंग करते थे रोज़। एक साथ दस पंद्रह फ़िल्में साइन करके कॉन्सेक्यूटिवली शूटिंग चलती थी और मैं भी उस चक्रव्यूह में फंस गई। <laughs> It was not a good way of working पर फिर भी आ, हम लोगों को अपना टोटल कंट्रीब्यूशन देना पड़ता था। एक सेट से दूसरे सेट तक हम जाते थे। एक टाइम पे शशि कपूर जी करते थे ऐसा डबल ट्रिपल शिफ्ट शूटिंग और लोग उन्हें टैक्सी बुलाते थे। <laughs> तो मैं, मैं भी टैक्सी बन गई but manage still to do some fantastic films और एक क्रेडिट मैं वहाँ देना चाहूँगी फ़िल्म मेकर एल वी प्रसाद को, जिन्होंने मुझे स्वाति में मेन किरदार का रोल ऑफ़र किया when I was just like two two years old in films. उस फ़िल्म की वजह से मुझे आगे जाके और ऐसी पाँच छः फ़िल्में मिली जहाँ हीरोइन प्रधान पात्र था मेरा। और लोग एक्सपेक्ट करने लगे कि हाँ if Meenakshi sign in a movie she will get good footage and good performance opportunity पर आप बोल रहे घातक तक मैं बताऊँ आपको तो मैं क्या कहूँ? उतार चढ़ाव काफ़ी देखे मैंने। काफ़ी फ़िल्में मेरी चली नहीं। काफ़ी बुरा भला सुना मैंने अपने बारे में। प्रेस ने मुझे कुछ टाइटल्स दे दिए। एक टाइटल दिया आइस मेडन यानी कि हिम कन्या जो ज़्यादा लोगों से घुलती मिलती नहीं है और बॉयफ्रेंड नहीं है। <laughs> एक और टाइटल था जो थोड़ा सा दिल दुखा देने वाला है। आ, वो था जिंक्स। जिंक्स यानी कि पनवती। ये आ, मुझे बहुत बुरा लगा कि जिस फ़िल्म में टीम वर्क होती है ऊपर से लेके नीचे तक प्रोड्यूसर से लेके चपरासी स्पॉट बॉय तक वहाँ एक मुझे उस फ़िल्म के कामयाबी या नाकामयाबी का श्रेय क्यों दिया जा रहा है? तो जब आगे जाके मेरे कुछ चार पाँच फ़िल्में लगातार हिट हुई घर हो तो ऐसा घायल दामिनी घातक वगैरह तो मैंने थोड़ा बोल्डली और थोड़ा एटीट्यूड के साथ जनता को बताया कि ये सारी फ़िल्में ना मेरी वजह से चली। <laughs> तो I think कि जब दामिनी में मुझे कास्ट किया गया तब जाके लोग कहने लगे कि Meenakshi has immense potential talent, पर कमर्शियल सक्सेस के ऊपर नीचे होने की वजह से she wasn't able to go ahead as much. पर दामिनी एक ऐसी फिल्म है जो which will truly showcase her capacity. और इसके लिए भी क्रेडिट मैं डायरेक्टर और राइटर को दूंगी कि they wanted to cast me to do that role, which is a बहुत ही यूनिक एक्सेप्शनल फिल्म थी। uh, ऐसे स्क्रिप्ट्स कम बनते हैं और मेरी उम्मीद थी कि दामिनी रिलीज़ हो जाने के बाद ऐसी बहुत फिल्में बनेंगी और हमारे बॉम्बे की जो फैंटास्टिक एक्ट्रेसेस हैं वो वैसी फिल्में करेंगे। मुझे अभी तक मालूम नहीं, ऐसा नहीं लगता कि ये पिछले सत्ताईस सालों में कोई और ऐसी फिल्म बनी या उसके नज़दीक भी आई। शायद मेरी वापसी का इंतज़ार है लोगों का।
जब गदर टू हिट हो गई तो क्या दामिनी टू का आप इशारा कर रही है?
नहीं नहीं, मैं कुछ इशारा नहीं कर रही हूँ, मैं सिर्फ मजाक कर रही हूँ कि आ, ये मेरी मन की इच्छा है कि मैं फिर फिर वैसा एक प्रयास करूँ, एक ऐसी फिल्म करूँ जो लोग को इतना भा जाए, उनके मन में बस जाए, लेकिन इस बार अवार्ड भी लूँ। <laughs>
वैसे अवार्ड्स तो आपको दामिनी से मिले थे और जामिनी के बारे में बात कहूँगा कि उस सब्जेक्ट पर उस वक्त लोग को एकदम झकझोर के रख दिया था। वो सीन जो कोर्ट रूम का था, जब वो क्वेश्चन करते हैं कि उस वक्त that was so, मतलब दिल को छुआ था वो किरदार। तो how did you develop that whole उस वक्त जब वो आया था, क्योंकि उस वक्त फिल्मों में ज़्यादातर हीरोइंस वर वेरी, आपकी इमेज भी बहुत ग्लैमरस थी, आप अच्छी डांसर थी, और एक तो ये एकदम बहुत ही ऑपोजिट रोल था। I think आपके लिए भी एक बहुत ही डिफरेंट एक्सपीरियंस होगा। तो कैसे आपने दामिनी को संवारा, कैसे, how did you, now we go back, how did you work in the whole thing, because that acting is still when we see, वो आज भी रोंगटे खड़ा कर देते हैं वो सीन्स uh, जो आपने किए।
थैंक यू आपके कॉम्प्लीमेंट्स के लिए। दामिनी में मैंने अपना रोल कैसे प्रेजेंट किया या उसको उसके साथ कैसे आइडेंटिफाई किया, कोई एक पर्टिकुलर तरीका या रास्ता नहीं था। बहुत सारे डिस्कशंस हुए डायरेक्टर्स के साथ, रिहर्सल्स, प्रैक्टिस सेशंस हुए। एक सीन मैं ज़रा बहुत क्या बोल सकते हैं कि मैं समझ नहीं पा रही थी कि मैं वो सीन कैसे करूं। वो वो सीन था जब पागल खाने में दामिनी पागलों जैसे व्यवहार कर रही है और अचानक जब वो दुर्गा माता के झांकी का वो म्यूज़िक सुनती है तो वो वापस उस अब उसके होश वापस आ जाते हैं। एंड मुझे कुछ ब्रीफ नहीं दिया गया, सिर्फ कहा गया go perform, at least one to two minutes का सीन होना चाहिए।
आ, तो इसमें इम्प्रोवाइजेशन की ज़रूरत थी, इसमें क्रिएटिविटी की ज़रूरत थी कि कोई लाइंस नहीं है, कोई डायरेक्शंस नहीं दिए जा रहे हैं, मुझे खुद इन्वॉल्व होके इसको पूरी तरह से निभाना है। तो मैंने सहारा लिया और लोगों का। सबसे पहले मैंने मैंने अपनी मम्मी का सहारा लिया, जो खुद डांस टीचर हैं, और कहा मम्मी मैं थोड़ी ब्लैंक हो रही हूँ, I know what I have to do, पर मुझसे ये हो नहीं रहा है। तो हम लोग ने डिस्कस किया, अरे दामिनी डांसर है तो दिखाओ कि वो डांस कर रही है, या दामिनी अपनी बहन के बहुत नज़दीक है तो ये दिखाओ कि वो अपनी बहन को याद कर रही है, you know. तो ऐसे करके we fleshed out that scene, and that was just one scene. Film में तो इतने सीन थे जहाँ मुझे <laughs> बहुत सोचना पड़ा। And I am truly lucky कि ये ऐसी फिल्म मुझे मेरे करियर में मिली।
ये फिल्में तो सब जानते हैं, लेकिन मैं आपकी एक ऐसी फिल्म की बात करूँगा, दो ऐसी फिल्मों की, I think उनको वो ड्यू नहीं मिल पाया, लेकिन आपका उसमें बहुत ही आपने मेहनत की थी, वो थी आवारगी और दहलीज़। ये दो फिल्में थी जो I think बहुत अहेड ऑफ टाइम थी। I don't know if you agree to that. So ये दो फिल्मों में मुझे लगा कि आपका बहुत अलग, उम्दा, अलग टाइप का काम था। आपके साथ गोविंदा ने भी बहुत अलग टाइप का एक्सपेरिमेंट उस दौरान में आवारगी में किया था। और Dahleez I think first time I think एक uh, उस टाइम पे ऐसा नहीं दिखाते तो दहलीज में दिखाया गया था। Five I don't know if what is the right, आजकल तो वो बहुत आम हो गया, but these two films, I don't know how do you see these films. They were not box office success और something, but they were very different films. If I can take you back and talk about these two films.
यही मैं कहना चाह रही हूँ कि मुझे अपने करियर में बहुत अर्ली ऐसे path breaking, ground breaking films मिले जो ऑफ बीट रोल थे, जहाँ ग्रे शेड्स थे हीरोइन को। आवारगी में भी और दहलीज में भी, she was not a total Sati Savitri straight forward person. और दोनों में it was a triangle, two heroes and one heroine. Um, one I was working with Mahesh Bhatt and the other I was working with, uh, Cookie ji. Uh, <laughs> I always call him Cookie, I forget his real name. Um, but, uh, Ravi, Ravi Chopra, Ravi Chopra. Ravi Chopra ji. So I loved that कि लोग जो हीरो की राधा को देखने के बाद भी कि वो इतनी अच्छी घर की लड़की, इतना sweet sweet typical Hindi film heroine character के बाद within one year I was getting these kind of offers, you know. तो काश कि वो फिल्में चलती।
एक और जो आपका सबसे बड़ा यूएसपी था उस वक्त जब बात किया करते थे, सो उस वक्त मैं बॉलीवुड को अलग दृष्टि से देखता था कि डांस आपका मेन यूएसपी था, मतलब Meenakshi Seshadri मतलब डांस। अब चाहे दामिनी हो, चाहे आपके डांस सीक्वेंसेस होते हैं, विजय में आपका बहुत खूबसूरत आपकी कोरियोग्राफ सीक्वेंसेस थे, मतलब dance always have been synonymous with Meenakshi Seshadri. So you and I, if I am not wrong, आपने चारों डांसेस आप जानती हैं, भरतनाट्यम, से लेकर मतलब चार डांस फॉर्म में आप पारंगत है। तो डांसिंग ने कितना आपको आगे तक लेके गए? वो अभी तक आपका पैशन है, आप यूएस में भी लोगों को डांस सिखाया। So how much of dancer has always been with you?
I started dancing before I started walking, I think. <laughs> तो नेचुरली चार साल की उम्र में पहला स्टेज परफॉर्मेंस, स्कूल में इतने सारे इंटर स्कूल टैलेंट कॉम्पिटिशन्स में फर्स्ट प्राइज़, um, और डांस की वजह से मेरा मिस इंडिया कॉन्टेस्ट में आना और मिस इंडिया का खिताब भी जीतना 1981 में, um, डांस की वजह से फिल्म ऑफ़र मिलना और फिल्म करियर एकदम अच्छी तरह बनना। सो इट्स इट्स क्या कहूँ मैं, इंडिया एक ऐसा कंट्री है जहाँ हमारी कल्चर इतनी स्ट्रॉन्ग है, हमारे शास्त्रीय संगीत और नृत्य इतने पावरफुल हैं कि जो भी इनमें ट्रेनिंग लेता है वो uh, अलग तरीक़ों से भी अपनी कला को uh, दिखा सकता है। फिल्मों में मेरे डांस को कितना जस्टिस किया गया ये अलग बात है। यस, क्लासिकल डांस के सीक्वेंसेस मिले मुझे and I am very happy about that. In fact Subhash ji ने उस लिए ही मुझे कास्ट किया था क्योंकि the character needed to be a trained classical dancer. तो आई थिंक ये जो एक um, फिल्मी मॉडर्न सेक्सी डांसिंग जो एक एक्सपेक्टेशन होती है हीरोइन की, वो मैंने कम ही किया। Let me try to think of examples. Hoshiyar, Meri Jung, तो वो ऐसा एक हो गया शायद कि जो आम प्रजा है <laughs> आम जनता है, वो मेरे डांसिंग को अप्रिशिएट करते थे, बट वो इतना पॉपुलर नहीं हो सका जितना if it had been more a filmy style of dance जो ज़्यादातर फिल्मों में आजकल चलता है।
उसके बाद लास्ट uh, मुझे याद है कि आखिरी फिल्म, मुझे आपकी जो लास्ट फिल्म याद आती है आदमी खिलौना है, which was another very different role, and of course Ghatak was the last. उसके बाद then you got married and so what was that suddenly you you doing well, ऐसा नहीं था कि सो, शादी का डिसीजन सडनली हुआ कि यू हैड प्लान कि अब हो गया, अभी मैंने काफ़ी सक्सेस देख ली। So how did you like started you know saying goodbye to all this and suddenly went to USA?
Uh, मेरे फिल्म करियर के साथ साथ दो तीन चीज़ें साथ साथ हो रही थी। एक तो मैंने बीए और एमए दोनों पढ़ाई की और एग्ज़ाम्स किए, which was like five years, five to six years of my life.
I remember this.
Uh, I was also doing that. फिर uh, चार पाँच साल मैं स्टेज पे क्लासिकल डांस भी साथ साथ कर रही थी अलॉन्ग विथ माई एक्टिंग। तो इतना कुछ मैंने जब एक्सपीरियंस uh, पा लिया और इतना कुछ मैंने अपने आप को एंजॉय किया एज एन आर्टिस्ट, तो मुझमें एक एक कमी मैं फील करने लगी कि मैं किसी को ढूंढ रही हूँ, मैं किसी के साथ अपना जीवन शेयर करना चाह रही हूँ, मैं शायद शादी के लिए तैयार हूँ। तो वो एक नेचुरल प्रोसेस में अपने आप हो गया। अ, और घर वालों ने भी मुझे बहुत सपोर्ट किया।
Arrange marriage.
अ, मेरी मैरिज एक, उसके लिए मैं एक स्पेशल वर्ड यूज़ करती हूँ, मैं I call it a choice arranged marriage, which is a little different, different from arranged marriage. But, uh, बस उसको होना था, हो गया। एंड, uh, uh, मैंने पीछे मुड़कर नहीं देखा क्योंकि मे-, मेरे हस्बैंड उस वक्त he was in the US, उनका इंडिया आना नामुमकिन था। तो मेरे पास दो ही ऑप्शन थे, उनसे शादी ना करूं या उनसे शादी करके यूएस चले जाऊं। यूएस में रहने के बाद, अ, अ, मैंने एक दो बार कोशिश की इंडिया आने की, बट, अ, दो कॉन्टिनेंट्स इतने दूर, एक पाँव वहाँ एक पाँव यहाँ रखना बहुत मुश्किल था। तो मैंने अपना पूरा अटेंशन हंड्रेड परसेंट जो डेडिकेशन था मेरे अपने फैमिली पे ही रखा और मेरे डांस स्कूल में। और अब एक्चुअली वो समय आ गया है कि मेरे बच्चे बड़े हैं, पच्चीस और इक्कीस साल के हैं, they are on their own, they are very capable, और मेरी फैमिली बहुत सपोर्टिव है। तो I have come back full circle, वापस मुंबई। ऑलमोस्ट मुझे एक, जैसे कि एक प्रोक्लेमेशन करना पड़ रहा है, अनाउंसमेंट करना पड़ रहा है कि मैं वापस आ गई हूँ, मैं अब यहीं रहती हूँ, मैं इंडिया में हूँ और, अ, इस वक्त मैं सिर्फ यहाँ हॉलीडे के लिए या एक इवेंट के लिए आके सबको हेलो बोल के जाने वाली नहीं हूँ, मैं यहाँ काम करने आई हूँ and I am looking forward to it.
And you have come in such a right time, like OTT. I mean, that's what all actors are so, because right now OTT is offering exactly, you know, roles for everybody, roles for every actress, role for especially strong, powerful female characters. तो जो OTT का ये कल्चर चला है, कौन सी वेब सीरीज आपने देखी हो विच आपको लगे, आपको लगा कि वो एकदम परफेक्ट? आई थिंक बिकॉज आजकल ऐसे नहीं कि वो, they made for every age group, you know, for your age they are strong roles. So do you think एक चेंज भी आ गया, हमारी इंडस्ट्री बदल गई है, मीडियम्स बदल गए हैं, तो how positively you see this growth and surge of this, uh, so-called digital era that we are observing? And not just Bollywood, it's so many more things.
आजकल entertainment business has followed trends from the world because दुनिया छोटी हो गई है और जो भी हो रहा है अच्छा हो रहा है। Um, घिसे पिटे रोल्स से दूर भागने का एक uh, मौका मिल रहा है which is fantastic film making का स्टाइल भी अच्छा हो गया है तो you know it's going to be fun I am looking forward to it
आज मैं इनको एक खास बात बताने जा रहा हूँ। जो हमारे टीवी सीरियल्स होते हैं जितने भी पिछले 20 साल में आए हैं, क्या आपको पता है उसके पीछे की कहानियों के पीछे Meenakshi Seshadri की फ़िल्में हैं? मीनाक्षी जी, आप ये बात जानते हैं कि आपने जो ढेर सारी कुछ आठ फ़िल्में की थी वो आज के टीवी सीरियल पिछले 10 से 20 साल के टीवी सीरियल्स की बाइबल है। ये फ़िल्में थी स्वाति आपकी एक फ़िल्म, बड़े घर की बेटी, नाचे नागिन गली गली, घर आना, because ये उस टाइम की पारिवारिक फ़िल्में थी। और लेकिन आज के टीवी सीरियल में आप कहीं भी देखें तो इन पाँचों फ़िल्मों से कोई ट्रैक आपको नज़र आएगा और आपको फील होगा कि ये मैं कर चुकी हूँ। तो I don't know you are aware of this और नॉट.
ये मैं पहली बार सुन रही हूँ, पर अब ये भी देख लीजिए, फिफ्टीज़ और सिक्सटीज़ में भी ये फैमिली स्टोरीज बनती थी। साउथ के प्रोडक्शन हाउसेस मोस्टली वो बनाते थे और वो बहुत सक्सेसफुल फ़िल्में थी। तब भी जब मैंने किया तब भी सक्सेसफुल, और जाहिर है तो ये टीवी सीरियल वालों ने समझ लिया बॉस इसमें फॉर्मूला है। <laughs>
एक ड्यूटीफुल बहन, और बाय the way उस फिल्म में Meenakshi Seshadri, मीनाक्षी, माधुरी दीक्षित एक साथ दिखी थी। आ, वो एक बहुत ही आ, अलग हटके फिल्म थी। तो वो ड्यूटीफुल बेटी, तो किस तरह से आप उन कैरेक्टर्स को देखती थी? आपको लगता था कि आप रिलेट कर पाती थी because they were different from the other films you were doing? और उसके बाद ये सब जो फैमिली ड्रामाज जो हमने आ, बात की।
स्वाति टोटली क्या बोलते हैं, फेमिनिस्ट रोल था मेरा, जिसमें वो कहना चाह रही है कि मर्द और औरत के बीच में एक समानता होनी चाहिए, एक इक्वालिटी होनी चाहिए, और मेरे लिए वो बहुत मायने रखता है। ये बात मैं एक कैरेक्टर के थ्रू अगर पूरे इंडिया को <laughs> अगर बता सकती थी, नथिंग बेटर देन that. तो एटलीस्ट वो नहीं लगता कि मैं भाषण दे रही हूँ, वो एक किरदार है जो एक्सप्रेस कर रहा है कि आप अगर मैन आवर्स कहते हैं तो क्यों कहते हैं, why can't you say woman hours? Man power क्यों, वुमन पावर बोलो ना। तो I think it was ahead of its time, some of my other films were, पर uh, आजकल नहीं बनती ऐसी फिल्में।
आजकल टीवी सीरियल बनते हैं और वो लोग ज़्यादा देखते हैं फिल्मों से, सो मैसेज पहुँच जाता है वहाँ तक। Because I think हमारे घर की जो हमारे देश में सबसे ज़्यादा टीवी सीरियल जो हमारी लेडीज़ हैं जो घर पर रहती हैं वो देखती हैं, तो I think that's the reason. पर आप टेलीविज़न पे क्या देखती हैं जनरली?
मैं फ़ैन हूँ कोरियन ड्रामास की। <laughs> लेकिन अब मैं कोशिश करूँगी देखने के लिए कि हिंदी ने क्या जमा के रखा है टीवी पर।
मीनाक्षी जी, जब आप आई थी, आप एक ब्यूटी कॉन्टेस्ट से आपने एंट्री ली और आपको बड़े बड़े फ़िल्म मेकर्स ने फिर और फिर आपका dancing skills, that talent got you to cinema. But हमारे आजकल कई सालों में डिबेट हो गया है कि अगर आपको फ़िल्मों में एंट्री चाहिए तो आप या तो बहुत बड़े सक्सेसफुल प्रोड्यूसर डायरेक्टर के बेटे या बेटी होने चाहिए या फिर आपके बहुत कनेक्शंस होने चाहिए। तो इतने सालों में न्यू कमर्स जो सपने लेकर आते हैं मुंबई नगरी में या फिर टैलेंटेड भी होते हैं, ब्यूटी पेजेंट में आते हैं, क्या उस वक्त बहुत मुश्किल था, क्या बहुत आसान हो गया है? क्योंकि आजकल चीज़ें बहुत सबके सामने हैं, एकदम से आपको आप ऑडिशंस आप फ़ोन पे कर सकते हैं। उस वक्त कितना मुश्किल था और अब कितना मुश्किल है? और ये पूरी डिबेट नेपोटिज्म और टैलेंट की और फेवरेटिज्म की, how do you see, has it any changed और it was just the same?
Personally मेरा फ़िल्मों में आना इतना आसान लगा जैसे कि जब पानी ऊपर से आप छोड़ो तो वो नीचे ही आएगी, उसके लिए और कोई रास्ता है नहीं। आ, तो मेरे लिए भी मेरा करियर एंट्री वैसे ही हुआ। बारह साल, बारह क्लास पास करके मिस इंडिया बन गई, अचानक फ़िल्मों में आ गई। तो आ, ऐसा डेफिनेटली है कि मिस इंडियाज़ को मॉडलिंग और फिल्म ऑफर्स बहुत मिलते हैं। आ, मेरे ज़माने में जूही भी थी जो मिस इंडिया थी and she also came into the films and had a successful career. आजकल का जो ट्रेंड है मैं उतना नहीं समझ पा रही हूँ, क्योंकि अभी ब्यूटी कॉन्टेस्ट तो बेशुमार हैं, <laughs> लेफ्ट राइट आगे पीछे देखो, कॉन्टेस्ट पे contest, and people hope to get that lucky break. Talent अगर हो और अगर हुनर सचमुच वो, वो कोई निखार दे तो they can come up in life. But nepotism, उसके बारे में मैं क्या बोलूँ? आई I just feel कि मेरी मम्मी डांसर थी तो मैं <laughs> डांसर बनी। I can't call that nepotism. या um, uh, uh, मिल्खा सिंह जी भागते थे स्पोर्ट्स में, इतने अव्वल वो इंडिविजुअल थे, उनके बेटे भी स्पोर्ट्स में आए, गोल्फ में आए, तो can you call that nepotism? तो I feel कि आज की तारीख में अगर <clears throat> star sons और स्टार डॉटर्स आ रहे हैं, it's a good thing. उनमें अगर टैलेंट है, uh, कुछ कर दिखाने की काबिलियत है, तो good for them. And actually मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ क्योंकि मेरा भी एक बेटा है। फिल्म आवारगी में आशा भोसले जी ने गाया है, and you are asking me to sing Asha Bhosle song. Wow, कोशिश करूँगी। डाक बाबू आया, डाक बाबू आया, डाक बाबू आया, डाक बाबू आया, गली गली खत बांटे, मेरा खत ना लाया, डाक बाबू आया।
जैसे मैंने कहा कि one of my favourite film, but और कौन से आपके बहुत ही सारे बेहतरीन गाने हैं। Now people meet you, which songs they they ask you, what what are the film they associate with you, जब लोग आपको फैंस मिलते हैं तो किन किरदारों से आपको याद करते हैं, अरे दामिनी, अरे ये, तो वो how how do people meet and they remember you with what names and films?
कभी कभी शहंशाह की पटाखा, <laughs> कभी कभी जुर्म का रोमांटिक कपल एंथम जब कोई बात बिगड़ जाए का गाना, कभी कभी हीरो का फ्लूट, और डेफिनेटली दामिनी का पावरफुल कोर्ट रूम सीन्स। ऐसे मैं कई उदाहरण दे सकती हूँ, पर I think जितने भी फैन से मुझे ख़त मिलते थे, I used to respond to some special personal fans, सब यही कहते थे कि आपको देख के लगता है कि आप हमारी अपनी हैं, हम बहुत आइडेंटिफाई करते हैं आपसे, आपके रोल से नहीं, वो रोल्स अच्छे हैं, as you as a person, as a Meenakshi, हमको लगता है कि आप जो हैं, जो अंदर हैं सो बाहर हैं, कोई बनावट नहीं है। So I I feel happy when I hear that. फिर मैं ये भी सोचती हूँ कि हम लोग क्या सचमुच जानते हैं कि हम कौन हैं? हम तो दिन ब दिन बदलते हैं। खैर, ये मेरी छोटी सी फिलॉसफी।
फैंस की बात चलिए तो आजकल तो लोग सेल्फी लेने के लिए बेताबू रहते हैं, आपके हर तरफ सेल्फी लेते हैं। उस टाइम में लोग ऑटोग्राफ लेते थे और ख़तों से, मैंने सुना खून से भी लेटर आया करते थे। क्या ऐसा वाकई में सच था? कैसा था उन दिनों का फैंडम, जब आपको किस तरह से लोग मिलते थे? तब सेल्फियों का ज़माना नहीं था, लोग आके ऑटोग्राफ लेते थे। और अभी I think that that whole charm has gone, selfie ले लेते हैं लोग फिर तो how do you see this change of stardom and fandom over the years?
मैं अभी आई हूँ, अभी मुझे चेंज एक्चुअली देखना है, पर आई थिंक थोड़ा बहुत um, लगता है कि people are still crazy about movies और ओ टी टी जो भी एंड एक्टर्स। ये भी लगता है कि कुछ चंद एक्टर्स ज़्यादा सुपर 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 पॉपुलर हैं। There are other actors who are very talented जो जिन हु डिज़र्व मोर पॉपुलैरिटी। तो मैं यही सोचती रहती हूँ कि अब जब मैं आई हूँ फिर से, how will things be for me मेरे पुराने फैंस सचमुच पागल हो गए हैं। They are saying आप स्क्रीन पे आ रही हैं, ओ my goodness, this is amazing. So, uh, मैं होप करती हूँ कि उनका साथ अभी भी रहेगा मेरे सेकंड इनिंग्स में।
Thank you so much, such a pleasure. आपसे बात करके बहुत मज़ा आया। ऐसा लगा कि हम उस वक्त की लाइव सारी फिल्में चल रही थी। उम्मीद करते हैं अब जब अब आए हैं तो आप उतना ही धमाका करेंगी, उतनी ही दामिनी बरसाएंगी। All the best and looking forward, uh, to see you again shining like Meenakshi Seshadri always. Thank you so much.
हम तो लेकर आते हैं आपके लिए 24/7 एंटरटेनमेंट। तो अगर आपको भी ये वीडियो पसंद आया है, आप इसे लाइक करें, कमेंट देके अपनी राय ज़रूर दें। और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं ना, तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो ज़रूर करें। और हाँ, ऐसे ही एक्सक्लूसिव कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। नाम तो आप सब जानते ही हैं ना, saas bahu aur betiyaan। और साथ ही साथ हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करें।